कि नमस्कार भायों बैनों स्वागत है आपका कोचिंग हपस मैं मैं हूँ आपका होस्ट लालित और आज की इस वीडियो में आप लोग को बताऊंगा कि अगर आप लोग वेबसाइट डेवलपमेंट में अपना करियर शुरू कर रहे हैं तो आपको कुछ बेसिक एसेंशल ट कौन से टूल से उनके बारे में ये पुरा वीडियो है दो टूल है besically पहला है आपको एक एट्इल की रिक्वाइर्मेंट है तो कॉन सा एक डाउनलोड करों उसके बारे मैं आप लोग को बता रहा हूं दूसरा आपको एक server की requirement होती है जब भी आप coding करते हो कोई भी code को कोई भी code लिख रहे हो तो आपको उस code को compile करने के लिए run करने के लिए server की requirement रहेगी ठीक है जो से run करा के उसका output जो है वो front end पे दिखाए तो उसके लिए हमें एक local server चाहिए होता है जब हम development कर रहे है तो हमें अपने system पे एक local server बनाना पड़ता है जिस पे हम अपने code को compile करके उसका output दिखाते हैं ठीक है तो उसके लिए मैं यह दो चीज़े आपको बता रहा हूँ उसके बाद एक basic code मैं आपको करके दिखाऊँगा और बताऊँगा कि वो किस तरीके से काम किया या फिर कैसे हमने उसे run कराया तो उसका पूरा example के साथ मैं आपको करके दिखाऊँगा तो सबसे पहला जो है वो है basically editor तो editor अगर मैं आपको बताऊँँ तो सबसे बढ़िया जो मुझे लगता है वो है sublime text इसके अलाव भी multiple editor market में है मैं as a php में काम करता हूँ ठीक है न पीएश पी में website वगरा बनाता हूँ तो php के लिए बहुत बढ़िया है और काफी सारी jobs आज के समय में आप देखते हो कि php में है तो मेरा दूसरा मकसद ये भी है कि मैं आप लोग को वो चीज़ें बता हूँ अपने चैनल पे जो जिससे आप actual job ले सके यानि कि आप as a freelancer अगर काम कर रहे है घर से तो जो जो आपकी requirement है वो requirement वाली चीज़ें मैं आप लोग को बता हूँ तो sublime text है sublime text को आप जाएं इसमें sublime text में मैंने क्लिक किया और यहाँ पर option आ रहा है download for windows तो मैंने यहाँ पर click किया download window के लिए इसको save किया तो अभी यह download होगा 10MB का है ठीक है इसके अलावा जो server की मैंने आप लोग को बाद दोता ही server है आपका zam server xampp मैं नीचे description में इसके link के दे दूँँगा आप जाके महाँ से देख सकते हो तो जलसे ही आप type करोगे zamp तो यहाँ पर option आ रहा है download zamp तो download jamp में मैंने click किया तो यहाँ पर इस तरीके से option आ रहा है तो यहाँ पर दिखा रहा है कि jamp for windows और यहाँ से मैंने यह तीसरा वाला जो है अभी मैंने इसको download कर लिया तो यह दोनु बैसिकली मैंने downloading पर यह तो मैंने already कर लिया है लेकिन sublime text आपके सामने download कर रहा हूं तो डाइम लग जाएगा तब तक jamp को install करके मैं आप लोग को दिखाता हूं तो download बागर मैं जाता हूं तो यहाँ पर है jam show in folder में गए show in folder में यहां से click किया तो अब इससे हम install करते हैं ठीक है अब main बात यह है कि editor जो मैंने आप लोग को बताया है जब तक यह खुल के आता है मैं आपको कुछ और बाता भी बता दूँ कि editor basically आप काम काईदे में text file पे भी कर सकते हो आप notepad पे भी कर सकते हो notepad प्लस प्लस आता है उस पे भी कर सकते हो तो multiple आपके सामने option है लेकिन editor की requirement हमें इसलिए होती है क्योंकि आज के समय में time बहुत important है और जो आज के नए एडिटर है जैसे sublime text और जो दूसरे एडिटर है कई सारे वह आपके time को बचाते हैं कई सारे code ऐसे होते हैं कि आप manually type करोगे पूरा का पूरा इससे बढ़िया अगर वह auto complete हो जाए तो वह ज़्यादा बढ़िया है तो इसमें auto complete features होते है जिसकी वैसे हम इनको यूज करते हैं तो jam का हमार सामने option आया इसको मैंने yes किया यस करने के बाद अभी थोड़ा open होके आएगा यह देखो open होके आ रहा है बिट नामी करके यह क्या लिखा हो आ रहा है अभी मैं इसको okay करता हूं ठीक है कुछ नहीं करना अभी okay करना आप भी ऐसी करना क्योंकि आपके इसी एरर आ सकती है यह आती है जब आप इस्टॉल करोगे तो यह एरर नहीं है वह user account पर जागे कुछ option को आपने बंद करना पड़ेगा तो अपने आप ओके चालू हो जाया तो इसके बाद मैंने next किया setup इसके बाद next किया तो यह बोला है कि select folder folder बेसिकली जो यह बाइडिफॉल्ट यहां पर आ रहा है C के अंदर jam हम भी से ऐसी रहने देते हैं C के अंदर jam उसके बाद next किया उसके बाद नेक्स्ट तो यह बेसिकली आपका install हो गया इसके बाद setup is now ready to begin installing jam on your computer next किया अब यहां पर को install हो रहा है ठीक है तो टाइम लेगा इसे थोड़ा सा install होने में और जैसे install होता है उसके बाद मैं सीधे उसके अंदर की चीज़ें आपको बताता हूँ कैसे अपने server को start करना है और किन-किन किस-किस service को हमें start करना पड़ता है क्योंकि एक तो इसमें server मिलेगा एक आपको database का start करना पड़ता है तो वह database क्या है फिर उसके बाद आपका कैसे code लिखना है वह कहां जा रहा है तो वह सब चीज़ें मैं आपको इसके साथ साथ बता दूँगा ताकि एक basic जो पता होना चीए किसी भी इंसान को basic चीज़ें पता चल जाए तो अभी basically हमारा server install हो रहा है जैम को हम इसमें install कर रहे हैं और यहाँ पर अगर हम देखें तो यह 4MB के आसपास हमारा sublime text भी download हो चुका है जैसी यह download होता है तो मैं इसको install करता हूँ उसके बाद एक proper code बना के ह हम लोग अपने server पर चलाते हैं और पहला output मैं आप लोग को दिखाता हूँ और PHP का मैं आपको दिखाऊंगा तो इसमें सब्सक्राइब लगएगा तब तक के लिए आप बने रहें तो बेसिकली ऐसा कि आप देख सकते हैं कि almost यह complete हो चुका है और अब यह last का process चल ला है यहाँ पर को creating uninstaller जैसे यह complete होता है मैं आपको आगे का process दिखाता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ रहा है completing the jam setup wizard तो मैं इसे finish करता हूँ और finish करने के बाद अब आप यहाँ पर देखो तो language पूछ रहा है मैंने language से पर लिए English इसके बाद यह सब चीजे हंटा देत कि इसको मैं यहाँ पर pin to task bar कर लेता हूँ क्योंकि इसकी मुझे बार-बार requirement होगी जब भी आप अपना कोई PHP कोड लिखोगे तो आपको jam panel autumn install करना वो open करना पड़ेगा तो यह directly यहाँ से हो जाएगा तो मैंने पिन कर दिया अब यहाँ पर दो चीजे हैं जब भी हम अपन और दूसरी service है आपका mysql तो इसको मैं start करता हूँ अपाचे को मैंने start किया और mysql को मैंने start किया ठीक है तो इसको भी मैं allow access करता हूँ यह दोनों मैंने services start कर दी अब mysql start कर रहा है अब ही basically database में मैं कुछ कर नहीं रहा हूँ लेकिन फिलाल मैंने mysql को start किया है मैं बता रहा हूँ कि आपको क्योंकि जब भी आप mostly dynamic code लिखोगे तो database हो गई होगा PHP कोड लिख रहे हो database से कुछ ने कुछ fetch कर रहे होगे कुछ update कर रहे हो कुछ insert कर रहे हो कुछ delete कर रहे होगे तो उसके लिए mysql की service भी उसी time पे start कर लिया तो ज्यादा बेटर है अब मैं क पर डाला localhost तो आप देखो यहाँ पर क्या रहा है localhost dashboard याने की मेरा proper तरीके से configure हो चुका है यह मेरा server चालू हो चुका है ठीक है PHP my admin में क्लिक करूंगा तो यह basically database दिखा रहा है तो successfully मेरा database भी और जो installation हो पूरी successfully install हो चुका है यह पूरा database का पैनल है और यह basically localhost dashboard जो आ रहा है यह basically कि मेरा server और मेरा proper चालू वर्क कर रहा है इसका मतलब यह है अब यहाँ पर को हमें एक file बनाएंगे कोई भी और उसको मैं आपको run करा कर दिखाऊंगा तो सबसे पहले एडिटर आवी हमारा install हुआ नहीं हुआ हमें देखना पड़ेगा डाउनलोड पर जाते हैं डाउनलोड पर आने के बाद देखा कि हमारा जो एडिटर है वो भी इस्टॉल हो चुका है लब डाउनलोड हो चुका है इसके बाद इसको क्लिक किया इसे हम इस कि नेक्स्ट करते हैं इंस्टॉल किया और इसके बाद फिनिस किया ठीक है फिनिस करने के बाद अब हमारा सर्वर भी और हमारा एडिटर भी दोनों के दोनों हमारे सक्सेशफूली हमारे इसमें इस्टॉल हो चुके हैं अब मैं यहाँ पर जाता हूं सब्लाइम टेक्स त्री को क्लिक करता हूं तो यहाँ पर को सब्लाइम टेक्स त्री हमारा ओपन होके आ गया इसकी मुझे बार-बार रिक्वार्मन पढ़ेगी तो मैं इसे पेंटू टास्क बार कर लेता हूं मेरे उसपर होना चाहिए अब सब आप से पहला काम हम यह करते हैं कि आपको मैं इसका फाइल इस्ट्रक्चर दिखाता हूं जिससे आपको आइडिया आएगा कि यह कहां पर को गया है यानि कहां पर को आपने फाइल बनानी है ठीक है सर्वर आपने इस्टॉल किया रेकिन सर्वर कहां पर इस्टॉल हुआ है server हुआ है आपका c के अंदर zamp नाम का एक folder है और zamp के अंदर ये सारी file आपको दिखेंगी ठीक है अभी हम इन सारी file की बात नहीं करेंगे जो basic हमें file चाहिए होती है कभी भी php code को run करने के लिए जहाँ पर हमारा folder रहता जहाँ पर हमारी website रहती है तो basically htdocs के अंदर रहती है तो इसके अंदर आगर आप देखोगे जो आपको दिख रहा है अभी अगर मैं इसको open करूँ यहाँ पर मैं local host डालूँ यह मैंने local host डाला ठीक है तो local host डालने के बाद जो यह dashboard आ रहा है ने dashboard यह dashboard आ रहा है आपका यह वाला इसको मैं करता हूं more app sublime text नहीं आ रहा है लो कोई नहीं इसको मैं ऐसी open कर लेता हूं open यह फिर इसको नीचे डाल देता हूं यहाँ अपर ठीक है यह गिया अभी देखो एक आपको समझ में आयागा कि सब्सक्राइब यहाँ पर यह पर लिखता हूं welcome to coaching hubs मैं आपको दिखा रहा हूं कि किस तरीके से काम कर रहा है तो यहाँ पर मैं गया अभी यहाँ पर क्या रहा है welcome to यह मैं इसको refresh करूंगा तो यहाँ पर क्या आ गया यह पूरी कायदे में एक website है तो अब हम क्या करते हैं अपना एक website create करते हैं अपना समझ लोगी एक folder बनाते हैं तो उसके लिए हम क्या करते हैं इसी folder के अंदर जाएंगे क्योंकि जितने भी फाइले आप बनाओगे वह सारी अच्छी डॉक्स के अंदर ही रहेंगी तो आप मान लिए आप किसी नए प्रोजेक्ट पर काम कर रहे हो या फिर कुछ भी आप टैस्ट करना चाहते हो तो मैं आपर को एक नए फोल्डर क्रिएट करता हूं उसके नाम रखता हूं कोचिंग हप को इसको सिंपल लगते और कोचिंग ठेक है तो यहां पर हम जाते हैं सब्सक्राइब्टिस वायम् टेक्ट में यहां से मैंने किया ओपन फोल्डर open folder में this PC, this PC के अंदर c के अंदर zam, zam पे हम जाते हैं htdocs में और htdocs में coaching apps को उठा लेता हूँ ऐसे, ठीक है, इसको काट दिया तो अब मैंने कहा किया, basically sublime text से पूरा का पूरा folder उठा ले sublime text के अंदर अब इसके अंदर गर 100 file होती तो तो यहां पर मैं करता हूँ, index.php इसको save कर लिया, अब इसके अंदर हमें code लिखते हैं, ठीक है, basic सा code लिखा, हमने लिखा PHP, और PHP के बाद इसको बंद करके इसके बीच में लिखा हमने, simple एक हम eco कराते हैं, eco और eco कराते हैं हमारा, my name is Lalit and welcome to coaching app तो इसको मैंने save कर लिया, तो अब basically proper कैसे हम काम किया, हमने PHP code बनाए है, PHP फाइल बनाई है, उसका simply output करा रहे हैं, तो अब इसको हमने देखना है, तो देखने के लिए हम क्या करेंगे, local host जो है, basically हमारा server path है, जो base path है, वो local host है, इसके आगे, इसके अंदर, किस नाम से हमारी फोल्डर है, coa, ching coaching hub, इस नाम से अपने एक website बनाई है, तो इसको मैंने क्लिक किया, अब यहाँ पर आ रहे है, my name is Lalit and welcome to coaching hub, तो यहाँ पर आपको दो चीजें समझ में आई, यह बहुत basic है, बहुत starting का है, कि आपको server की requirement होती है, आपको एक editor चाहिए होता है, अब editor का फायदा यही है, कि जब भी आप कोई code लिखो होगे, और code लिखोगे, तो easily हो जाता है, अगर मान लिया, मैं code लिख रहा हूँ, या कोई HTML का syntax लिखा, तो automatically यहाँ पर HTML लिखा हुआ रहा है, क्लिक करूँगा, तो यह इतना बड़ा लिखा हुआ आ गया, समझ रहे हो, तो मुझे कोई ऐसा नहीं है, hard coded की मैं single one by one line करके लिख रहा हूँ, जैसा हम आज तक notepad पे लिखते थे, तो उसके लिए हमें editor की requirement है, ताकि यह सब चीजें बनी बनाई आ जाए, मैंने यहाँ पर कुछ भी नहीं किया, मैंने यहाँ पर simple stm यह टाइक किया, नीचे html लिखा वारता मैंने क्लिक किया, तो इतना पूरा लिखा वा आ गया, अब title मेरा title आ जाएगा, और वैसे ही अगर मैं यहाँ पर कोई div लगा रहा हूँ, कोई div section का यूज कर रहा हूँ, तो मैंने यहाँ पर लिखा div, तो div में क्लिक किया, आप automatically div close भी हो गया, इस तरीके सा हमें editor की requirement होती है, और server की requirement है, हमारे PHP code को run कराने के लिए, जब आप normal html लिखोगे, तो आपको server की requirement नहीं रहती, html क्यूंकि क्लाइन साइट का, पूरा क्लाइन साइट पर काम होता है, ठीक है न, तो वो html, css, javascript इनके लिए हमें server की requirement नहीं है, server की requirement होती है, हमें PHP के लिए, अगर PHP की में मैं बात करूं, तो PHP के लिए आपको server की requirement है, और जितनी भी programming language है, जहाँ पर को हम कुछ database को request भीजते हैं, जहाँ पर हमें database की requirement होती है, तो वहाँ server की requirement होती है, जो कि उस queries को process करें आपके, तो इसके लिए ये पूरा tutorial मैंने आपके लिए बनाया, जिसमें मैंने आपको server और इसके बारे हम बताया, अच्छा लगा होगा तो like करना, नहीं लगा तो dislike कर लेना कोई दिक्कत नहीं है, इसके बाद क्योंकि आप मैं इसके एक series बना रहा हूँ, जिसमें मैं आपको कुछ जो basic task हमारे पास आते हैं, freelancer के अंदर, तो वो task कैसे करने होते हैं, जैसे wordpress के task आते हैं, कोई theme आपको customize करनी है, या फिर एक basic theme आपको बनानी है, photoshop to wordpress आपने conversion करना है, convert करनी है कोई theme, तो उस तरीके से बहुत सारे task आते हैं, तो basically मैं इन चीजों के बारे में आपको बताऊंगा, औ आपके काम आ सके, तो यह था इस वीडियो में, thank you so much guys for watching this video, आपसे फिर मुलाकात होगे, तो तक के लिए खुश रहो, आबाद रहो, इधर रहो, या किधर भी रहो